नमस्कार और स्वागत है एक नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे एक Navratna company National Mineral Development Corporation, यानी कि जिसको हम जानते हैं प्यार से NMDC. Fully government owned company है, मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के अंदर आती है, Iron Ore करती है, Diamond की माइनिंग करती है, एक्सप्लोरेशन प्रोडक्शन काम करता है। बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। stock पी आप देखोगे है वो है 8.66 का, इंडस्ट्री पी 11.8 का, तो अभी भी स्कोप है थोड़ा सा ग्रोथ का। और मार्केट कैप है 42,000 करोड़ का। हाई आप देखोगे 52, 144 बिल्कुल उसके पास है 143 लास्ट डे, यानी 5 सितंबर को भी ऑलमोस्ट 4% का मूव था। मेटल्स में पहले भी मूव आ रहा था। सीधा चलेंगे ज़ेरोधा में, बहुत इंटरेस्टिंग चार्ट मिलेगा हमको देखने के लिए। डाइव करते हैं ज़ेरोधा पे। अगर आपने ज़ेरोधा का अकाउंट आपके पास नहीं है, आपको क्या करना है, लिंक है डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करना है, अकाउंट बनाना है। बेसिकली ट्रेडिंग के लिए आपको डीमैट अकाउंट चाहिए होता है और नंबर 1 ब्रोकर है ज़ेरोधा। अगर आप देखोगे ज़ेरोधा पर, ये चार्ट पे देखोगे आप तो पिछले 3 दिन में आप इसके मूव देखो कितने बड़े-बड़े कैंडल्स हैं और कितने बड़े-बड़े मूव्स हैं। अगर आप लास्ट 3 दिन के ही मूव देख लो तो वो ऑलमोस्ट 16% है। दिक्कत क्या है कि बहुत ज़्यादा मूव कर गया है बहुत स्मॉल टाइम में, लेकिन हम इसको आ, फिर भी देखते हैं। हम लगाते हैं इसमें, हम लगाते हैं मूविंग एवरेजेस। तो मूविंग एवरेज लगाने पर आपको क्या देख रहे हो कि ये 50 डेमा ने 100 को कट कर दिया है और उसके बाद 200 को भी कट कर दिया है और 100 डेमा की भी जो मूविंग एवरेज है वो कट करने को तैयार है। बहुत एग्रेसिवली है, गोल्डन क्रॉसओवर बन गया है। ये एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है। लेकिन यहाँ दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि यहाँ पे आरएसआई की दिक्कत है। आरएसआई इस वक्त जो है वो ऑलमोस्ट 90 को टच करने को है, इस समय 84 के आसपास है, 84 85 की बाउंड्री पर है और इतने हाई आरएसआई पर सर्वाइव करना, सस्टेन करना थोड़ा मुश्किल काम हो सकता है। क्या प्रीवियस हिस्ट्री में था इसके कुछ? आप प्रीवियस हिस्ट्री भी आप टटोल लो। ये जो इसका प्रीवियस हाई था ये था 72 का और ये भी 72 का, ये सबसे हाई लग रहा है I think. ये है पॉइंट हो जाए भाई, ये 86 का है। तो 86 से आप देखोगे कि बहुत रिजेक्शन था। अगर आप इस पॉइंट को हम कर लेते हैं, देखते हैं कि यहाँ से रिजेक्शन था, 86 था। इस पॉइंट पे ना सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है इतने हाई ओवर। बेसिकली आरएसआई दिखाता है कि ओवरबॉट है, एक थोड़ा सा कूल ऑफ होने का आप वेट करेंगे। आ, हटाते हैं मूविंग एवरेजेस। अगर आप सिंपली पिवट पॉइंट भी लगाओगे ना फिबोनाची लेवल पे, तो देखोगे आर वन are to तो आर थ्री सभी के बहुत ऊपर है। एक अच्छा खासा यहाँ इसने राउंडिंग बॉटम टाइप बना लिया था और इसको उसने ब्रेक कर दिया है बहुत ही कन्विंसिंगली। पर हम इस एनालिसिस के लिए नहीं है, हम इसको थोड़ा सा स्क्वीज़ करते हैं। जब हम स्क्वीज़ करेंगे ना तो हम आपको, सॉरी, जब स्क्वीज़ करते हैं इसको, स्क्वीज़ करने पे हम एक फॉलिंग ट्रेंड लाइन बनाएंगे। सिंपल है, यहाँ से आपको कनेक्ट करना है इसके टच पॉइंट्स को। बॉडी आपको कट नहीं करनी है, विक आप कट कर सकते हो।
आपने कनेक्ट किया इसको, एक कनेक्टिंग पॉइंट ये हो गया, एक कनेक्टिंग पॉइंट ये हो गया। तो एक रेजिस्टेंस यहाँ पर आया, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर आया। आप देखोगे ना ये ये हाई बनाया इसने, ये सेकंड हाई बनाया। अगर अब ये एच वन था तो ये हो गया एच टू यानी सेकंड हाई, और फिर इसने नीचे की तरफ गया, फिर यहाँ पर एक हाई बनाया इसने, ये आप मान लीजिए एच थ्री। फिर इसने जो लो बनाया ये बहुत ही गैप डाउन हुआ ये, उसके बाद इसने यहाँ स्ट्रगल किया और फिर ये ऊपर आया। तो जो अब इसका जो आप इसको एच वन था, एच एच थ्री था, इसको आप ये लोअर पॉइंट जो था आप इसको एल वन भी मान लो, तो जो इसका अब जो एच नेक्स्ट हाई बना है वो इसके प्रीवियस हाई से ऊपर बना है, जो इसने ये ट्रेंड रिवर्सल का साइन है। इसने प्रीवियस अपने हाई को बीट कर दिया है और यहाँ से फिर इसकी अपवर्ड जर्नी होने के चांसेस हैं, ऐसा Technical Analysis हमें सजेस्ट करता है। फॉलिंग ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट है, लेकिन आरएसआई जो है वो बहुत ही ऊपर लेवल पर है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है कूल ऑफ का। कूल ऑफ का वेट क्यों करना है? अगर हम मैं इस पॉइंट पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करूं, अब अगर आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करोगे देखोगे कि पहले भी यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस था, यहाँ पे भी देखो सपोर्ट था, बहुत अच्छा सपोर्ट था यहाँ पर भी, यहाँ सपोर्ट रेजिस्टेंस का गेम किया है, और पीछे देखोगे तो यहाँ भी इसने रेजिस्टेंस लिया। तो ये 134 से 137 लेवल के जो अप्रॉक्स जो रीजन है, ये प्रीवियसली इसका सपोर्ट और रेजिस्टेंस रहा है। तो हमें इस, क्योंकि इस समय बहुत ज़्यादा बाउंस कर चुका है, तो हम वेट कर सकते हैं कि ये कूल ऑफ होके 132, 134 के आसपास आए। अगर वो आता है तो एक इंटरेस्टिंग पॉइंट होगा, एंट्री पॉइंट होगा टेक्निकल बेसिस पर। जब भी कोई प्रीवियस रेजिस्टेंस होता है आप उसको ब्रेक कर देते हो तो वो फिर अगला सपोर्ट बन जाता है। आप ने माउंटेन क्लाइंबिंग की होगी, आप सीढ़ी पे भी चढ़े हो या कहीं भी पेड़ पे भी चढ़ते हो, तो जिस डाली पे चढ़ने में आपको तकलीफ होती है उसमें आपको बहुत तकलीफ होती है, लेकिन एक बार जब उसके ऊपर चढ़ जाते हो आप, फिर वो आपका सपोर्ट बन जाता है। वहाँ आप रेस्ट करते हो, रीग्रुप करते हो, एनर्जी अपनी मेंटेन करते हो, फिर आगे की जर्नी करते हैं। चाहे माउंटेन क्लाइंबिंग हो, चाहे सीढ़ी पे चढ़ना हो, चाहे वो पेड़ पर चढ़ना हो, हमने देखा ये प्रैक्टिकल लाइफ में है। तो ऐसा ही stock भी बिहेव करता है। तो प्रीवियस इसका जो रेजिस्टेंस था उसने इसको ब्रेक कर दिया है, अब उसके ऊपर जा रहा है, तो हम वेट कर सकते हैं कंसोलिडेशन का जो इस लेवल पर आए 132 से 135, 137 के रेंज में। फिलहाल ये बहुत ओवरबॉट है, I don't think ये सस्टेन करेगा इतने हाई प्राइसेस पर। लेकिन पॉइंट ये है कि ये तो हो गई डेली बेसिस की बात। अगर इसी चार्ट को आप अगर क्विकली लगा दो Weekly बेसिस पर, जैसे हमने Weekly बेसिस पे लगाया तो जो हमारा जो हमारा फॉलिंग ट्रेंड लाइन थी वो आपको क्लियर कट दिख रही होगी, ब्रेकआउट भी क्लियर कट दिख रहा है, वॉल्यूम भी क्लियर कट दिख रहा है। Weekly बेसिस पर बहुत अच्छा मूव है और Weekly बेसिस पर अगर आप देखोगे तो पिवट पॉइंट के भी अपने ऊपर है और ये पिवट पॉइंट भी हमारा 130.65 के आसपास है, तो यहाँ पर एक सपोर्ट ले सकता है, ये आप ध्यान रखना। लेकिन अगेन अगर आप मूविंग एवरेजेस लगाओगे Weekly बेसिस पर तो देखोगे कि आरएसआई उतना जो बढ़ा हुआ था वो यहाँ पर भी आपको दिख रहा है। बहुत ही ये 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 जो ये जो राइज है ना ये बहुत स्टीप है, इतना राइज कुछ भी ऊपर नहीं जा सकता है। अगर आपने इसरो के रॉकेट लॉन्च भी देखोगे तो वो भी जाके ऐसे हो जाते हैं और फिर अर्थ के जो एटमॉस्फेयर होता है उसके, उससे जाके बीट करते हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड जाना बहुत मुश्किल है। ये जो राइज है ये बहुत ही स्टीप है, ये सर्वाइव नहीं कर सकता। इसको थोड़ा सा रेजिस्टेंस कूल ऑफ करके यहाँ आना पड़ेगा। आते हैं तो अपने चार्ट पे आते हैं। बहुत अच्छा हमारे पास फॉलिंग ट्रेंड लाइन बनी हुई है और Weekly बेसिस पर भी बनी हुई है। और Weekly बेसिस पर भी जो मूविंग एवरेजेस हैं वो कितना बेहतरीन है। 200 डे का सपोर्ट है, 100 Weekly एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का सपोर्ट है, 50 Weekly एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी नीचे से ऊपर की तरफ जाने को तैयार है। काफ़ी पॉजिटिव साइन है, लेकिन असली खेल यहाँ पर भी नहीं है। अब, अब अगर यही चार्ट आप लगा दो मंथली बेसिस पर, इसको हम जूम करेंगे, स्क्वीज़ करेंगे, अब आप देखो कि ये एक 20 साल का, 2 डेकेड का एक राउंडिंग बॉटम बनने का पोटेंशियल रखता है। अगर आप देखोगे इसका प्रीवियस हाई वो पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ के ऊपर था। अगर आप बॉडी को भी मान लो पाँच सौ रुपये के आसपास था। अब अगर यहाँ से इसको ये 20 साल का 20 ईयर्स, ये, ये जो, अ, आप देख रहे हो ना, ये 2010, जनवरी 2010 का है। अगर इसको राउंडिंग बॉटम बनाना है 20 साल का अपना, तो एक मंथली बेसिस पर एक बहुत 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 ही लॉन्ग व्यू रखना पड़ेगा आपको। और आप देखोगे कि जो यहाँ से जो मूव है, अगर ये राउंडिंग बॉटम बनाता है तो अगर ये 500 के लेवल तक जाता है तो 250% का अभी भी इसमें पोटेंशियल है। अब इसके आगे क्या होगा वो आगे देखेंगे। हो सकता है कि ये कुछ, अ, कप एंड हैंडल टाइप बना है यहाँ पे, या हो सकता है कि ये लेफ्ट शोल्डर पहले ही बन चुका है, ये बन जाएगा राइट शोल्डर कुछ कुछ, और यहाँ बनेगा left shoulder, left sorry right shoulder. ये तो आगे की कहानी हो गई, लेकिन इतनी कहानी करनी नहीं है हमको। हम, हम पोटेंशियली देख, हम पोटेंशियल देख रहे हैं इसका अपने प्रीवियस हाई के आसपास, जो कि काफ़ी हाई है। तो, अ, NMDC में Daily व्यू भी है, Weekly व्यू भी है और मंथली ईयरली व्यू भी है। आपको देखना है, एनालिसिस करनी है अपनी, देखना है कौन सी एनालिसिस आपके ऊपर सूट करती है और आपको उस एनालिसिस को फॉलो करना है। Weekly और मंथली बेसिस पे सपोर्ट, अ, होल्ड करने के लिए बहुत ही पेशेंस चाहिए। अगर आपको पेशेंस है तो आप इस प्ले को अपने एनालिसिस के बाद उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। कैसा लगा वीडियो जरूर शेयर करना आप अपने फ्रेंड्स के साथ। हम एक नए चैनल हैं, हमें लाइक सब्सक्राइब की बहुत ज़रूरत है, लाइक सब्सक्राइब करिए। NMDC में मेरी कोई पोजीशन नहीं है, मैं फिलहाल कुछ लेने का प्लान भी नहीं कर रहा हूँ। मैं जीएमडीसी कैरी कर रहा हूँ, जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियोज़ में भी शेयर किया हुआ है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।